जय श्री राम। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल पर। मैं पंडित आशीष शर्मा लेकर आया हूं राहु केतु के गोचर से जुड़ी हुई जानकारी। आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि कुंभ राशि वालों के लिए राहु केतु का ये गोचर कैसा रहने वाला है। 12 अप्रैल 2022 को राहु केतु का राशि परिवर्तन होगा और राहु केतु वृषभ और वृश्चिक राशि से निकलकर मेष और तुला राशि के अंदर प्रवेश कर जाएंगे। यह वीडियो चंद्र राशि पर आधारित है। कुंडली में चंद्रमा कुंभ राशि में बैठा है, आपका बोलता नाम कुंभ राशि के आधार पर है या 11 नंबर में चंद्रमा बैठा हुआ है, तो यह वीडियो आपके लिए है। हम इस वीडियो में देखेंगे कि आपकी चंद्र राशि यानी चंद्र राशि यानी आपकी मानसिकता से राहु केतु का गोचर कैसा रहने वाला है। राहु केतु चंद्र राशि से तीसरे और नौवें घर के अंदर गोचर करेंगे, जहां तीसरे घर के अंदर होंगे राहु और नौवें घर के अंदर होंगे केतु। स्वभाव से अशुभ, नैसर्गिक स्वभाव राहु और केतु का अशुभ ही होता है, लेकिन कहा जाता है कि अशुभ ग्रह अगर केंद्र त्रिकोणों में बैठे हुए होते हैं तो उनके फलों में कुछ कमी हो जाती है, यानी उनके जो पाप ग्रह है, उनका जो पापत्व है या उनका जो खराब करने की कंडीशन है उसके अंदर कुछ कमी आती है। लेकिन जैसा कि उनका स्वभाव है इसलिए वे अवश्य ही कुछ ना कुछ समस्या आपके जीवन में देते ज़रूर है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि राहु केतु जिन जिन भावों से जाके जुड़ेंगे उनसे संबंधित क्या फल होंगे। देखिए, किसी भी ग्रह को समझने के लिए आपको ये जानकारी जरूर होनी चाहिए। पहली बात, ग्रह का खुद का स्वभाव कैसा है, दूसरा वो कौन से भाव में गया है, तीसरा वो कौन से राशि के अंदर गया है। एक ग्रह तीन प्रकार के स्वभाव को लेकर फल देता है, यानी एक उसका खुद का स्वभाव, एक वो जिस भाव के अंदर गया है उस भाव के कारकत्व, एक वो जिस ग्रह की राशि में गया है उस ग्रह की राशि के भी फल यानी गुण ग्रहण करके आपको फल देता है। तो राहु और केतु का गोचर तीसरे और नौवें घर यानी राशि से तीन और नौ पे हुआ है। देखिए, वैसे तो तीसरा और नौवां घर आपके जीवन में बड़ा एक बहुत उपयोगी घर है, क्योंकि तीसरे घर से आपकी सहजता और साहस को देखा जाता है, तो नौवें घर से भाग्य। अब ये नौवां घर और तीसरा घर जब आपस में सम्मिलित होकर चलेंगे, 18 महीने तक राहु यहाँ रहेंगे। राहु क्योंकि सदैव वक्र गति से चलते हैं, केतु भी वक्र गति तक चलते हैं, तो राहु यहाँ मेष राशि में होंगे, राशि से तीसरे घर के अंदर। तो ये पहले कृतिका नक्षत्र में होंगे, फिर भरणी नक्षत्र में होंगे, फिर अश्वनी नक्षत्र में होंगे। यानी पहले ये सूर्य, फिर शुक्र और फिर केतु के नक्षत्र में होंगे। वहीं एक तरीके से हम केतु के बारे में बात करें तो केतु राशि से नौवें घर के अंदर ट्रांजिट करेंगे। वहाँ पर वह विशाखा, स्वाति और चित्रा नक्षत्र में प्रभावित करेंगे, यानी बृहस्पति का नक्षत्र, राहु का नक्षत्र और मंगल के नक्षत्र में ट्रांजिट उनका होगा। <clears throat> अब आइए राहु के बारे में बात करते हैं। प्लेनेट इन थर्ड हाउस और मैलेफिक्स हो तो शास्त्र कहता है तीसरे घर में अशुभ ग्रह का गोचर सर्वोत्तम माना जाता है, क्योंकि तीसरा, सातवां और ग्यारहवां भाव आपकी इच्छाओं का होता है। इनको हम काम त्रिकोण भाव कहते हैं। जब राशि से तीसरे घर के अंदर राहु हो तो ये आपकी इच्छाओं का दमन करता है। आप अपने काम से काम ज़्यादा रखते हैं, या कह सकते हैं आप अपने काम में इतने ज़्यादा तल्लीन रहते हैं कि जीवन में भौतिक सुख सुख सुविधाओं के प्रति आपके आकर्षण धीरे-धीरे कम हो जाते हैं। ये ग्रह आपके टारगेट के प्रति आपका ध्यान लगाता है, आपको भटकने नहीं देता। जब ये राहु जैसा ग्रह हो, तीसरे घर का राहु व्यक्ति से एक आविष्कार कराने वाला होता है। अधिकतर जो लोग शोध के कार्यों में हैं, कुछ खोज रहे हैं, कुछ अपना पेटेंट बनाने का प्रयास कर रहे हैं, कुछ आविष्कार कर रहे हैं, कुछ साइंटिस्ट हैं, यानी अपनी मेहनत से जीवन में कुछ प्राप्त करने की इच्छा करते हैं यदि आप, तो राहु उसमें आपकी हेल्प करेगा। तीसरे घर का राहु आपको हिम्मत और साहस प्रदान करता है। जब ये मंगल की अग्नि तत्व राशि में रहता है तो जोश की कमी नहीं होती, शरीर के अंदर से आलस्य दूर हो जाता है, व्यक्ति पहले के मुकाबले ज़्यादा चुस्त दुरुस्त दिखाई देता है। व्यक्ति अपने कार्य क्षेत्र के प्रति अधिक मन लगाकर काम करने के लिए तैयार रहेगा। राहु जब तीसरे घर में हो तो तीसरा घर टूर, ट्रैवलिंग, यात्राएं, एक्सपोर्ट, इंपोर्ट, स्थान परिवर्तन, छोटी बड़ी यात्राएं या काम के सिलसिले में लगातार यात्राएं करना या जीवन में घूमने के लिए, बाहर जाने के लिए यात्राएं तीसरे घर से देखी जाती हैं। जब ये मंगल की राशि में हो तो इस प्रकार की स्थिति आपके जीवन में होंगी। ट्रांसफ़र कराने में ये कॉम्बिनेशन सक्षम है। यानी यदि आप चाहते हैं कि मेरा ट्रांसफ़र नहीं हो रहा, मैं अपने घर के पास जाना चाहता हूँ, मेरा ट्रांसफ़र हो जाए जीवन में, मेरे जीवन में काम को लेकर परिवर्तन हो जाए, तो ये अच्छा है। यानी अगर व्यापारिक क्षेत्र में है तो दूर स्थान से जुड़कर काम करने का मौका मिलेगा, यात्राएं करने के मिलेंगी, क्योंकि तीसरा घर कम्युनिकेशंस का भाव है। इंटरनेट के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, ये सब थर्ड हाउस से आते हैं और राहु इनका प्रबल कारक है, क्योंकि राहु मीडिया के क्षेत्र में है, राहु एनिमेशन के क्षेत्र में है, तो उस हिसाब से ये एक क्रिएटिव प्लेनेट हो गया राहु। तो आपके लिए ये राहु बहुत सुखद है, क्योंकि ये तीसरे घर में बैठ के प्रसन्न है। मंगल की राशि में बैठने के कारण कभी-कभी आपको अति साहस दे देता है, ज़्यादा जोश आना, ज़्यादा साहसी हो जाना, उद्दंडता हो जाना, या कह सकते हैं जल्दबाजी में निर्णय ले जाना, अपनी ही बात को ऊपर रखना भी इसी कॉम्बिनेशन से आता है। तो थोड़ा उन चीज़ों पर आपको यहाँ संयम रखने की आवश्यकता है कि आपका राहु <clears throat> आपको काम तो अच्छे कराएगा, लेकिन वो काम गलत ना हो जाए। आपकी जल्दबाजी में आप अपना धैर्य ना खो दें, धैर्य को बनाए रखना है आपको। इस राहु में 18 महीने का ये ट्रांजिट है। शुरुआती 3 महीने यदि हम देखें अप्रैल से लेकर लगभग जुलाई तक के, तो ये थोड़ा असमंजस में डालने वाले होंगे आपको। आपके सामने काम भी होगा, लेकिन आप सोचेंगे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, मन के अंदर उथल-पुथल रहेगी, वो राहु के सूर्य के नक्षत्र में गोचर की वजह से रहेगी। अब राहु <clears throat> उसके बाद शुक्र के भरणी नक्षत्र में जाएंगे और फिर जाएंगे केतु के अश्विनी नक्षत्र में, यानी ये दोनों ही कॉम्बिनेशंस धनदायक हैं, दोनों ही कॉम्बिनेशंस आपके लिए बेहतर हैं, क्योंकि जब इनका शुक्र की राशि में नक्षत्र में भ्रमण होगा तो शुक्र आपकी राशि के लिए परम मित्र ग्रह हैं और योग कारक ग्रह हैं। इसका मतलब राहु का ये भ्रमण जब शुक्र के भरणी नक्षत्र और के अश्विनी नक्षत्र में होगा तो ज़्यादा फलदायी हो जाएगा, इसलिए शुरुआत के 3-4 महीने संभाल कर बिताएं। बाकी ओवरऑल राहु बहुत बेहतर है। अगर राहु से संबंधित दशा अंतर्दशा आपको हैं और राहु आपकी कुंडली में वेल प्लेस्ड हैं, अच्छे स्थानों में बैठे हैं, तो अवश्य ही राहु की दशा में आप बहुत अच्छा राइज करने वाले हैं। केतु के बारे में बात करें, नवम भाव एक भाग्य का, धर्म का भाव है। जब केतु यहाँ शुक्र की राशि में हो तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति के जीवन में देखा जाता है कि माता रानी से संबंधित बहुत सारे काम होते हैं, उनसे संबंधित यात्राएं होती हैं, उनसे संबंधित पूजा पाठ, दान धर्म आपके जीवन में करने का आपको मौका मिलता है। स्त्रियों से लाभ, माताओं से बुआ, मौसी, बहन, इन सबसे मिलने वाला लाभ, या कह सकते हैं यदि आप इनके लिए कुछ करते हो तो यह आपके जीवन में एक तरक्की का पथ खोल देता है, तरक्की का द्वार खुल जाता है स्त्रियों या देवी की पूजा या दर्शन करने से, क्योंकि नवम भाव में शुक्र की राशि है <clears throat> और केतु वहां बैठे हुए हैं। केतु एक राक्षसी ग्रह है और आपने यदि कभी अपने जीवन में दुर्गा सप्तशती का पाठ किया हो तो आपको बहुत वहाँ पता लगेगा कि जितने भी असुर हैं वो सभी, जितने भी दैत्य दानव हैं, उनमें बहुत अधिकतम असुर का वध जो है वो देवियों ने किया है और हर देवी का अपना एक रूप है। इसलिए यहाँ राहु केतु उनकी राशि में बैठकर बहुत कम प्रयास करते हैं कि कुछ आपके साथ गलत करें। नाइन्थ हाउस का शुक्र आपको भाग्यशाली बनाता है, नाइन्थ हाउस का केतु आपको भाग्यशाली बनाता है। नाइन्थ हाउस में बैठा हुआ केतु आपको धार्मिक यात्राएं कराता है, धार्मिक कार्य कराता है, आपका भाग्य आपका साथ देता है, क्योंकि केतु को मोक्षकारी ग्रह कहा गया। ये शुरुआत में विशाखा नक्षत्र में बृहस्पति के नक्षत्र में गोचर करेगा, इसका मतलब धर्म के प्रति आस्था को बढ़ाएगा, धार्मिक कार्य क्रियाकलाप कराने का आपको ये ग्रह मौका देगा। भाग्य के लिए तो बेहतर है ही है, लेकिन राहु केतु का एक्सेस जब 3-9 पर होता है तो पिता के स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता, या कह सकते हैं पिता से थोड़े बहुत संबंधों में अनबन लाना।
क्योंकि राहु और केतु अच्छे भावों में बैठकर भी वहाँ से संबंधित जो रिश्तेदार हैं उनको थोड़ा परेशान करने के लिए स्थिति आपके सामने लाएंगे, क्योंकि इनका स्वभाव अशुभ है। वैसे नाइन्थ हाउस का जो केतु है वो ख़राब नहीं है, क्योंकि पहली बात तो वो शुक्र की राशि में है। शुक्र आपकी राशि, क्योंकि शनि की राशि है, कुंभ राशि है, उसके लिए परम मित्र हैं। और केतु और राहु वो प्लेनेट हैं जिनको शुक्राचार्य ने ही मृत संजीवनी विद्या से फिर से जीवित किया, यानी उनको जीवन दान देने वाले ग्रह हैं शुक्र। इसलिए वो उनके लिए एक तरीके से <clears throat> पूजनीय भी हो गए, उनके गुरु भी हो गए, क्योंकि शुक्राचार्य दैत्यों के राजा हैं और लग्जेरियस जीवन के कारक शुक्राचार्य हैं, जीवन में सुख संपत्ति देने के कारक शुक्राचार्य हैं। जब वो नाइन्थ हाउस में होते हैं तो अच्छे होते हैं। इसका मतलब केतु का ये ट्रांजिट आपके लिए बेहतर है। यहाँ अगर देखें राशि से तीसरे और नौवें घर में राहु केतु का ट्रांजिट आपके लिए बुरा नहीं है, क्योंकि मैंने आपको यहाँ एक तरीके से बताने का प्रयास किया है कि जब आप राहु केतु को समझेंगे तभी आप राहु केतु के फल ले पाएंगे। नाम से डर जाना कि मेरा राहु केतु चेंज होने वाला है, मेरे साथ क्या होगा, तो, तो आप फिर उसके स्वयं जिम्मेदार हैं। क्योंकि जब आप ये समझेंगे कि राहु किस भाव में है, राहु के खुद के क्या गुण हैं और वो जिस भाव की राशि में है उसके क्या गुण हैं, जब वो तीनों के मिलकर रिजल्ट देगा तब आपको समझ में आएगा कि एग्जैक्टली राहु करता क्या है। सेम पोजीशन राहु केतु के साथ, केतु नौवें घर में शुभ भाव में, लक्ष्मी त्रिकोण भाव में, हायर एजुकेशन के भाव में, शुक्र की राशि में, परम मित्र की राशि में। इसका मतलब केतु यहाँ सभी तरीके से बेहतर रिजल्ट देने में सक्षम है। नाइन्थ हाउस में जब राहु केतु का ट्रांजिट हो, मैं यहाँ केतु की बात करूंगा, चंद्रमा से नौवें घर में यदि केतु हो तो आपको किसी प्रकार के गलत काम से बचना चाहिए। ईश्वर की अवहेलना ना करें, कोई ऐसा पाप कर्म ना करें जिससे आपका इष्ट, आपका ईश्वर, आपके पितृ, आपके पैतृक जो देवता हैं वो आपसे रूठ जाएं। ऐसे समय में आप अपने पितरों का भी यदि पूजन करते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है। ये मैं उपाय के तौर पे आपको बता रहा हूँ कि ऐसे समय में पितरों का पूजन करना, अमावस्या पे पितरों का पूजन करना, पितरों के लिए कोई स्थान बनाया हुआ है उनकी पूजन आप अपने जीवन में कर रहे हैं, तो ये राहु और केतु का ट्रांजिट आपके लिए भली भांति रिजल्ट देने वाला होगा। तो कुल मिलाकर राहु केतु का ट्रांजिट शुभ है, अच्छा है आपके लिए, इसमें किसी प्रकार की कोई बड़ी परेशानी नहीं है। लेकिन जो उपाय मैंने आपको बताया है वो कीजिए, परिवार के साथ कीजिए, घर के अंदर सुख संपन्नता आएगी। तो ये था मेरा आज का विषय। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।